हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update YouTube channel पर। दोस्तों, आरक्षण मुद्दे से संबंधित एक बहुत बड़ी खबर है, BREAKING NEWS है। मुख्यमंत्री जी ने सीएम आवास में बैठक के बाद महत्वपूर्ण निर्देश दिए हैं। इससे संबंधित इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपके काम के वीडियो रेगुलर बेसिस पर अपलोड होते रहते हैं। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी आगे वीडियोस अपलोड की जाए तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, BREAKING NEWS है और ये जो न्यूज़ है वो एनपीजी न्यूज़ की ओर से दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आरक्षण का अध्ययन करने के लिए तमिलनाडु, कर्नाटक और महाराष्ट्र जाएगा अधिकारियों का दल, ये कहना है सी, ये जो है सीएम भूपेश बघेल जी ने कहा हुआ है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो बैठक हुई है वो सीएम हाउस में संपन्न हुई है। छत्तीसगढ़ में हाई कोर्ट के फैसले के बाद आरक्षण को लेकर जो स्थिति बनी है उसका हल निकालने के लिए अधिकारियों का अध्ययन दल तमिलनाडु, कर्नाटक और महाराष्ट्र जाएगा। सीएम भूपेश बघेल ने आज सीएम हाउस में बैठक के बाद अधिकारियों को अध्ययन दल गठित, अध्ययन दल जो है गठित करके उन्हें रवाना करने के निर्देश दिए हैं। ठीक है, तो एक अध्ययन दल जो है गठित किया गया है और उसको जो है रवाना करने का निर्देश दिया है सीएम भूपेश बघेल जी ने। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन-कौन से स्टेट का तमिलनाडु, कर्नाटक और महाराष्ट्र का वहाँ पर अध्ययन किया जाएगा कि वहाँ पर भी आप ये कह सकते हैं कि 50% से ज़्यादा वहाँ आरक्षण नियम लागू है, तो वहाँ किस तरह से उस नियम को जो है लागू किया गया है, किस तरह से उसका इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है, इसका अध्ययन करने के लिए जो है, जो है अध्ययन दल गठित किया गया है, आ, किया जाएगा और उसको जो है रवाना करने के निर्देश जो है सीएम भूपेश बघेल ने दिया है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ देख सकते हैं कि छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने 50% से ज़्यादा आरक्षण को असंवैधानिक करार दिया है और इसी संबंध में जो है मामले की सुनवाई के बाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी और जस्टिस पीपी साहू की बेंच ने 19 सितंबर को अपना फैसला जो है 58% आरक्षण को रद्द कर दिया था अपने फैसले में। ठीक है, इसके बाद जो है यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं, छत्तीसगढ़ के अभ्यर्थी हैं, उनके लिए थोड़ी सी चीज़ें दिक्कत हो गई, क्योंकि बहुत सारे जो वैकेंसीज हैं जो चल रहे थे वो भी स्थगित हो गए और साथ ही आने वाली भर्तियों पर भी कुछ रोड़ा लगता हुआ दिखाई देने लगा। ठीक है, इसी के बाद से यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली है। ठीक है, अभी भी बहुत चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं, लेकिन जल्द ही ये जो अध्ययन दल है वो उन स्टेट्स में विजिट करेगा और वहाँ सारी चीज़ों को समझेगा कि किस तरह से इम्प्लीमेंटेशन वहाँ किया जा रहा है और उसका रिपोर्ट जो है आकर के जो है सीजी में यहाँ रिपोर्ट का अध्ययन किया जाएगा और उसी तरह से जो है फैसले लिए जाएंगे सरकार के द्वारा। ठीक है, तो इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।